Hello everyone, you are welcome to class. आज हम बात करने वाले हैं Lost Spring, जिसका second name stories of stolen childhood भी है। इसके राइटर है Anees Jung.
अब हम इसकी वोकेबलरी करेंगे। ये वोकेबलरी सीरीज़ हम कर रहे हैं। सो फर्स्ट वर्ड आपका है स्क्राउंजिंग। स्क्राउंजिंग मीन्स होता है किसी चीज़ को ढूंढना, और अमिडिस्ट मीन्स होता है इन द मिडल ऑफ, किसी चीज़ के बीच में होना। तो जब आप स्टोरी पढ़ेंगे तो आपको ये वर्ड्स दिखेंगे। ग्लिबली मीन्स होता है थोड़ा चालाकी से न बोल पाना, आ, चालाकी से बोलना, सॉरी, विदाउट केयरफुल थॉट और honesty if you are speaking. Hollowing means होता है मीनिंगलेस या खालीपन भी इसे हम कभी बोलते हैं। एम्बेरेस्ड मीन्स होता है बेइज्जती महसूस करना, फीलिंग अशेम्ड। अबाउंड मीन्स होता है बहुत सारा, अगर हमारे पास कोई चीज़ बहुत सारी हम कह सकते हैं अबाउंड। और ब्लीक जो वर्ड था उसका नाम था एम्प्टी। बेयरफुट बिना पैरों के, जैसा आप देखते हैं कि ये लोग बिना पैरों के घूमते हैं, बेयरफुटेड घूमते हैं। शफल्स, शफल हम किसी चीज़ को जब शफल करते हैं तो हम उसको स्लाइड ओवर करते हैं। और एक्सक्यूज़ मीन्स होता है किसी चीज़ का एक्सक्यूज़ देना, बहाना देना, और इंग्लिश में कहेंगे तो justifying our fault with some reason. Desolation, desolation means होता है हम किसी चीज़ को अकेलापन या बिल्कुल जहाँ पर हमारे साथ कोई ना हो। और पांटिंग मीन्स होता है हाफना, taking short and quick breaths together. तो अगर आपके पास में बहुत सारा सामान है आपके पीठ पे तो आप जल्दी से हाफने लगेंगे। अक्वेंटेंस, अक्वेंटेंस मीन्स होता है जान पहचान, कांटेक्ट जिनसे हमारा रहता है, जिन्हें हम जान जान पहचान होती है। और यहाँ पर आपका है पेरिफेरी मीन्स आउटर एरिया, बाहर का एरिया। मेटामॉर्फिकली मीन्स होता है सिंबॉलिकली, प्रतीक वाली चीज़ें। स्क्वाटर्स, स्क्वाटर्स मीन्स होता है जो ये झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं, जो लोग अनलॉफुली ऑक्यूपाई कर लेते हैं किसी जगह को, अनयूज्ड लैंड को। और ट्रांजिट होम्स बोलते हैं अ टेम्प्रेरी होम। ये सारी वोकेबलरी आपको अपनी बुक में मिलेंगी, तो इन्हें लर्न कीजिए। Thank you.